आज हम बात करेंगे एंजो प्लास्टी के बारे में बहुत लोगों ने सुना है पड़ा है देखा है लेकिन डीटेल्स लोगों को नहीं पता रहती और जब भी किसी को हार्ट अटाइक आता है तो ज्यादा दो लोग को नहीं पता होता कि क्या करना है कैसे मानेज करना है इसल आजब लासटीघ प्रूसीजर है जिसमें हट की बॉडी की कीकी बीनली में आगर कोई बलोकेज होता है तो उसको वाम एक मेटल का स्प्रिंग लगाके ओपन करते हैं जिसे दैपन क्रते कोलेस्टैम भाझेन फिशादिव में फ्लो चालू हो जाता है यूजली ओ स्प्लास को 1964 में डॉटर नाम के एक साइंटिस ने किया था पाऊ की नली में हाट की नलियों में सबसे पहले 1977 में ग्रुंजिक नाम के स्विजरेंट के साइंटिस्ट ने इसको पहले किया था और लगबग 30-40 साल से यह टेक्नोलोजी डेवलप्ट है लास्ट 20-25 साल से जब से जाना चालू है तब से टेक्नोलोजी बहुत अड्वांस्ट हो गई है और रिजल्स भी काफी इंप्रूव हुएं अंजोप्लास्टी करने के लिए हमने अंजोग्राफिक बाले वीडियो में जो डिसकर्स किया था हाथ की नली और पाऊं की नली से इसको किया जाता हाथ की यक किनली में से घेनली के जाते हैं तो यह थे हैं यह रिख प्रेशर जिसको फ्लाटे हैं तो और वो तो नली में जगह कृेट करता है उसके बाद एक स्टैंट करते हैं जैसा के आप डैक्राइम में देखँ है एक कडा जाली होती है जैसे पेन का रिफिल में फिरले जमाने में चिपक बहुं को बाहर निकाल देते यह प्रोसीजर को अजेप्लास्टिक कह Leev यूजली इसको करने में 10-15 मिनिट या माक्सिमा अधा गंटा लगता है बहुत कॉंप्लेक्स अकर अंजो प्रसेजर को करके हम डिस्चार्ज कर सकते हैं इसमें कोई भी सर्जरी या ईंसिजन चीर्फार की जरुमाने माटेश पर एज लिमिट इसमें नहीं है तीन साल की बच्ची में भी रीसेंटली अपने आसपास में एक अंच्योप्लास्टी किया गया था फॉर आ माइनर अटक समदर इशूज वर देर पर इस तरह का प्रोसीजर में कोई किसी भी तरह के पेशिंट में इसको किया जा सकता है और ब पाफी सिंपल हो गया है यंग पेशिंट में लेकिन जब हम अंच्योप्लास्टी करते हैं तो जाधा तर हम स्टेंट को यूज नहीं करते हैं क्योंकि स्टेंट बेसिकली एक मैटल का ट्यूब है जो कि लाइफ लॉंग नली के अंदर रहता है तो हम कंपरेटिवली अगर यंग पेशिंट या 15-20 साल की उमर में अगर किसी का अंच्योप्लास्टी करना पड़ता है तो उसमें स्टेंट का यूज नहीं करते हैं उमर दराज पेशिंट में जहाँ ब्लॉकेज़ वगर ज्यादा होते हैं ज्यादा तर नलियों को बिना स्टेंट के नहीं किया जाता है अब हम नली के कुछ टेक्निकल एस्पेक्स के बारे में बात करेंगे यूजली अंच्योप्लास्टी में कितने बार कर सकते हैं वैसा भी कोई अपर लिमिट नहीं है एक नली में भी अगर मल्टिपल जगा पर ब्लॉकेज़ आ रहे हैं तो भी इसको बार बार किया जा सक जाता है तो इससे अगले स्टेंस में ब्लॉकेज़ का चांज भी कंपरेटिवली ज्यादा हो जाता है एक नली में अगर मल्टिपल जगा पर ब्लॉकेज़ तो मल्टिपल स्टेंस भी यूज किये जा सकते हैं ज्यादा तर आंजिए अगर किसी नेली में 70% से जादा के जिसो 70% से जादा हो उसको ट्रीट करने से फायदा होता ही होता है जरूरी नहीं है जहां पेशिंग को तकलीव जाद होती है तो जो कच्रा है वह साइड उपर आ जाता है नली खुल जाती है उससे लेकिन वह बाहर नहीं निकलता है और काफी लोगों में ऐसी भ्रांती पर यूजली नहीं होता है पर यूजली वह किसी और जगह पर पहुंच जाए इसका चांसे बहुत नहीं के बराबर है और हम बात करेंगे प्रोसीजर रिलेटेट कुछ इसूस के बारे में यूजली अंजय प्लास्टी करने में 15-20 मट का टाइम लगता है इसके बाद अग करते हैं लिए उसको रिपार कर सकते हैं क्योंकि यूज जो नली को रिपेर करते हैं लेकिन जो हाट अटक के वजे से हाट का टिशू बिगड़ गाया उसको रिपैयर नहीं कर सकते हैं तो इसलिए करने के बाद भी थोड़ा रिस्क तो रहता है ज्यादा तर आंजोप्लास्टी रिलेटेड या स्टेंट रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स आते हैं पहले 24 गंटे में सबसे ज्यादा रिस्क होता है इसमें दवा का रियक्शन होना स्टेंट में क्लॉटिंग होन पेशिंट को हाट की गती का अनियमित होना यह सब प्रॉब्लम्स जादा तर हाट अटाक वाले पेशिंट में पहले 24-48 गंटे में होते हैं इसलिए यह टाइम पीरिड हम पेशिंट को अब्जरबेशन में रखते हैं एक बार 24-48 आज हो जाएं तो फिर कंपेटिर भी रिस गति का अनियमित होना हाट बन पर जाना हर फट जाना से कोई निगल के ब्रेइब में जाना दवा की रियक्शन से ब्लीडिंग होना यह सब साइड इफेक्स कभी कभी प्रॉसीजर के बाद बीजिए सब रिस्क रहते हैं तो इसलिए प्रॉसीजर करने के बाद भी हाट आप बारियां है किद्णि में क्याल्σιुम जादा है इस तरह के पेशिंट में रिस्क ज्यादा रहता है जो सिम्पल एंग प्लास्टी जोती है उसमें इस्ट काफी कम होता है और के होने के पेशिंट दे सकते हैं और इक से दो गंटे के बाद उनको थोड़ा मिश्रित या पेशिन को थोड़ा साधा खाना आणा रिकमेंड करते हैं बहुत ज्यादा ओईली स्पाइसी खाना नहीं होना चाहिए पर इसमें प्रॉब्लम क्या होता था कि जब नली में लगा देते हैं तो कोलेस्ट्रॉल वापिस से बीच में नहीं आता तो री ब्लॉकेज होने का चांस कम होता है पहले जमाने में जब नॉन मेडिकेटेड या बेर मेटल स्टेंट आते थे तो री ब्लॉकेज का चांस लगवग 20 परसेंट जैसा होता था पर आज के डेट पर जब से चांस काफी कम हो गया क्योंकि स्टेंट के ऊपर एक ऐसे केमिकल की कोटिंग होती है जो स्टेंट के अ एक साल के अंदर ही होता है,AST यूजली शरीर को कोई नुगसान नहीं करता, स्टेंट की लाइफ यूजली ऐसी कोई斤 नहीं होती, इसको तो replace ना किया जा सकता है और ना कहीं करने की जरुवत पड़ती है पर हाँ अगर stents में कोई re-block है जाता है तो उसके उपर से एक वही stents की उपर से दुबारा ऐसे एक stents को use किया जा सकता है. Stents की quality में थोड़ा फरक होता है अलग-अलग companies के अलग-अलग metal के stents आते हैं जा अलग-अलग chemical की coating होती है जिसके इसाब से थोड़ा results में अलग-अलग stents में फरक आता है अलग-अलग technology से इनको बनाया जाता है तो उसके इसाब से stents के थोड़े parameters किस तरह से फूलता है किस तरह से behave करता है कि इतनी उसकी strength रहती है यह सब चीजों में थोड़ा फरक आता है recently dissolvable stents का concept था जो काफी लोग recommend करते थे कि जिसमें completely dissolvable stent आता था जो कुछ मेने के बाद अपने अब घुल जाता था यह stent काफी fashionable था इंडिया में काफी लोग use करते थे लेकिन recently काफी studies ने ऐसा पाया कि dissolvable stents में कुछ टुकड़े नली के अंदर वापिस रहे जाते हैं जिसकी वज़े से long term stent नली में trend वापिस से आ सकता है पर as of now ज्यादा तर जो स्टेंट्स करते हैं पेशेंट में वो बेटल के स्टेंट्स ही होते हैं यह स्टेंटिंग के टेक्नोलोजी 25-30 साल पूरानी है इसलिए 50 साल या 80 साल बाद स्टेंट्स के साथ क्या होगा इसका बहुत डेट अवेलिबुल नहीं है पर ज्यादा तर यह माना जाता है कि स्टेंट्स एक बार अगर पहले एक साल या 6 मैने में कोई री ब्लॉकेज नहीं आये तो उसमें लाइफ टैम तकलीफ नहीं आएगी ज्यादा तर आज के डेट करते हैं क्योंकि यह नॉन इंवेजिव प्रोसीजर है रिसकी नहीं है पेशेंट दो तीन दिन में अपना नॉर्मल काम चालू कर सकता है कोई स्कार या इंसीजन या चीरफाड की इसमें जरूरत नहीं है इसलिए ज्यादा तर आज के डेट में अंजो प्लास्टी को प्रि दो-चार घंटे के इंदर हमारे पास आता है तो इसमें दो तरह के ऑप्शन होते हैं या तो नली को खोलने के लिए हम एक इंजेक्शन का यूज करते हैं जिसको थ्रॉमोलेटिक ठेरपी बोलते हैं या तो एंजो प्लास्टी का यूज करते हैं त्रॉमोलेटिक ठेरपी सिर्फ 30 और 40% केस में खोल पाते हैं और लगबग 50% केस में नली में थोड़ा फ्लो आता है एक जो थोड़े महेंगे thrombolitic agents आते हैं जिसमें retiplays, tenectiplays या ultiplays होते हैं ये थोड़े costly आते हैं लगबग इनका cost 50 to 70,000 जैसा रहता है और इसमें success का ratio लगबग 50% जैसा रहता है नली का पूरी तरह से खूल जाने का लेकिन हाँ जाधा तर इस तरह के cases में बाद में angioplasty करनी ही पड़ती हैं क्योंकि ये thrombolitic agents क्या है नली में जो blood का clot है उसको ही dissolve कर सकते हैं उसको ही घोल सकते हैं जो cholesterol का blockage है जिसके उपर वो clot बनता है उसके लिए ये कुछ नहीं कर सकते उसके लिए बाद में angioplasty ही करनी पड़ती है नहीं तो patient को बार-बार attack आने का risk होता है इसलिए ज्यादा तर cases में recommended है कि अगर angioplasty की facility available है तो angioplasty ही first step करना चाहिए क्योंकि angioplasty में success ratio नली के खुलने का almost 95-99% है जबकि injection में success ratio around 30-50% जैसा है और angioplasty जो है वो permanent therapy है जबकि injection वाला therapy temporary therapy है जिसके बाद angioplasty के लिए वापिस से patient को जाना ही पड़ता है और खर्चा बढ़ जाता है patient का ये जो injection वाला therapy इसमें significantly थोड़ा bleeding risk भी होता है क्योंकि खून पतला करने का injection है सौमें से 1-2% को इन दवा के reaction से significant bleeding हो सकते हैं जिसमें जान का खत्रा भी हो सकता है कि यूजिली हर angiography के बाद angioplasty करना जरूरी नहीं होता लेकिन हां heart attack वाले patients में angioplasty ज्यादा तर emergency माना जाता है बाकि सब जहां 70-80% वाला blockage का हो तो वहां पर patient wait करके थोड़ time के बाद भी अगर angioplasty करें तो इतना दिक्कत नहीं आना चाहिए अब हम बात करेंगे multi vessel angioplasty याने multiple नलियों में अगर किसी को blockage हो उस बारे में ज्यादा तर यह माना जाता है कि 70% से ज़्यादा blockage जो तो हम treatment करते हैं अगर patient को acute heart attack है या fresh heart attack है तो उस time पर हम खाली main नली जिसमें heart attack है जिसे हम culprit vessel बोलते हैं उसका ही angioplasty करना प्रिफर करते हैं क्योंकि ऐसे time में body की sensitivity थोड़ी जादा होती है तो इस तरह time पर multiple नलियों में stand डालने से खत्रा बढ़ सकता है stable patient जहां पर 2-3 नलियों का blockage जो उसको एक बार में treatment किया जा सकता है सारी नलियों में लेकिन उसमें भी थोड़ा risk होता है कि by chance अगर patient का BP वगर fluctuate किया या multiple नलियों में angioplasty के दरवान ज्यादा contrast अगर use वह तो patient को नुकसान होने का अंदेशा ज्यादा रहता है तो ऐसे cases में हम usually stage plastic करते है याने एक नली को angioplasty अभी किया और दूसरी नली को 2-4 दिन के बाद किया मैं ज्यादा तर ऐसा prefer करता हूँगी दूसरी नली को थोड़े gap के बाद 2-4 मेने के बाद करें तो ज्यादा अच्छा है उसमें पहले नली में stand का कैसा result है वो भी हम देख लेते हैं कोई reblockage वगर तो नहीं है उसके बाद दूसरी नली को handle करें तो safety ज्यादा रहती है रिजल्ट ज्यादा अच्छे आते हैं इमर्चेंसी सेटिंग्स में लेकिन यूजली हम prefer यह करते हैं कि जो नली में heart attack है उसी को treatment करें बाकी नली को उस समय करने से risk कई गुणा बढ़ जाता है हाँ अगर patient का BP बहुत ज्यादा कम हो और ऐसा situation हो कि दूसरी नली को खोले बिना patient का बचना बहुत मुश्किल है तो उस नली को साथ में किया जा सकता है दूसरी नली को लेकिन safe नहीं कहला था उसमें risk काफी ज्यादा होता है अब हम बात करेंगे last topic के बारे में जिसमें उमर वाले patients की में angioplasty की बात करेंगे यूजली साथ सतर से उपर जिनकी यह जोती है उनको elderly patients की category में रखा जाता है इस तरह के patients में angioplasty possible तो है क्योंकि इसमें कोई age limit नहीं है अपर age limit नहीं है पर इस तरह के patients में नलीों में calcium काफी जमा हो जाता है तो ऐसे patients में angioplasty की results कई बार उतने अच्छे नहीं आते कर तो सकते हैं लेकिन क्योंकि नलीों में दीवारों में calcium इतना जमा हो जाता है कि वो stand को properly खुलने नहीं देते है तो re-blockage का chance भी ज़्यादा रहता है stand में clotting का chance भी ज़्यादा रहता है और इन patients में जो खुन पतला करने की दवाई वगर जो हम देते हैं जो थ्रॉंबोलेटी थेरपी वगर देते हैं उससे bleeding risk भी ज्यादा रहता है reaction होने का chance भी ज्यादा रहता है इसलिए उमरदराज patient में angioplasty possible तो है लेकिन हम तभी करते हैं जब patient को बहुत ज्यादा significant problem हो या heart attack हो वैसे patient में हम उमरदराज patient में angioplasty करना प्रिफर करते हैं अब तिल 75-80 एज तक इतना दिक्कत नहीं है पर हाँ जे लोग का एज 80 से ज्यादा है उनकी body बहुत ज्यादा weak fragile हो जाती है तो इसलिए उस एज में यूजली अवोइड करते हैं जो प्लास्टी हाला कि impossible नहीं है मैंने इवे 92 एज में भी किया है पर लेकिन उस एज में यूजली अवोइड करते हैं अगर नलियों में calcium जादा नहीं है तो फिर भी इस एज में भी एंजब लास्टी कर सकते हैं यह नलियों का जो calcium है यह हर नलियों को हो जाता है ऐसा नहीं है सो में से 10 20% लोग को जाधा होता है वो अलग-अलग व्यक्ति की नली की तासीर पर depend करता है कई पर यह लग करता है पर जिन लोग के नलियों में calcium जादा होता है उसमें अंजयो प्लास्टी के results उतने अच्छे नहीं आते ऐसे यह लोगो है उसको हम हटा सकते हैं नली से और उसके बाद हम स्टेंट को यूज कर सकते हैं इसमें रिजल्स थोड़े बेटर आते हैं इस टेक्नीक को रोटाबलेशन बोलते हैं इसके लावा लेजर और लितो ट्रिप्सी करके भी टेक्नीक्स अवेलिबल है जिससे इस तरह की calcium calcium वाल अलग अलग तरह के स्टेंट से अलग अलग तरह की hospital packages वागर रहते हैं जिसके साब से cost vary करता है एंज़ोप्लास्टी नॉमली में वल्साइड में जैनी डॉक्टर राउस या अधर्श हॉस्पिटल जिसे कहते हैं वहाँ पर करता हूं और वापी में 21st century hospital में मैं करता हूं हमें procedures routinely every time हमें procedures करते हैं और heart attack वाले पेशन में रात के टाइम पे भी emergency में भी हमें procedures हमेशा करते हैं एंजब्लास्टी latest technology ही है कई लोग पूछते कि इस से कुछ नया है क्या stand के बदले कोई नया technology है क्या यह recently जो मैंने कहा कि वाट्सप एक वीडियो भी आया था कि यह स्टेंड्स के बदले technology है तो यह सब चीज़े गलत है क्योंकि एवन रिसेंटली आपने काफी व्याइपी लोगों में भी देखा होगा कि कपिल देव को सौरव गांगुली अशोग गैलो तो अनुराग कश्यब इस तरह के वी आईपी लोगों में भी रिसेंटली जहा बेटर किया जा सकता है पर angioplasty से नया या latest इसमें और कुछ नहीं available है वह vacuum aspiration catheter जो जिसने whatsapp में circulate जिसको लोगों ने किया था वह एक्चिन में fake video है वह catheter खाली clot या लली में जो blood का थक्का होता है उसको निकालने के काम आता है एक्च्वल नली में जो cholesterol का blockage है वो बीना angioplasty के नहीं निकाला जा सकता उसको आप vacuum aspirate करके निकालने की कोशिश करेंगे vacuum suction से तो नली फट जाएगी लेकिन वह blockage नहीं निकलेगा लास्ट हम बात करेंगे chelation therapy, ECP और natural bypass therapy जाधा तर इन सब technologies के लिए कोई scientific basis नहीं है और hardly मैंने अपनी life में एक भी patient अभी तक नहीं देखा है जिसमें की techniques में कोई successful result मिला हो angioplasty में comparatively यह 100% guaranteed success वाली technology है जिसमें almost reblockage अगर आता भी है तो भी less than 5% of the cases में आता है 95% of the times इसमें patient को दुबारा कोई तकलीफ नहीं आती है और इसके results 100% guaranteed results होते है as compared to बाकी जो alternative therapies है जिसमें success ratio maximum अगर आता भी है तो 510% से ज़्यादा नहीं मिलेगा Thank you